Hello everyone, I think कि most of you must be knowing कि एक लेटर सर्कुलेट हो रहा था और उसके अकॉर्डिंग ईपीएफओ का exam आपका 2 जुलाई को है। मैंने इस पर वीडियो नहीं बनाया था because मुझे कंफर्मेशन नहीं था कि वो लेटर ऑथेंटिक है या नहीं है, but after consulting few peoples जो कि रिलायबल रिसोर्स हैं, गोरखपुर से ही हैं वो, I can say कि ये जो आपका लेटर सर्कुलेट हो रहा था वो ऑथेंटिक है और इसके हिसाब से आपका जो ईपीएफओ का exam है वो सेकेंड ऑफ जुलाई को है। लेकिन यहाँ पे ये चीज़ क्लियर नहीं है कि सेकेंड ऑफ जुलाई को आपका दोनों exam होगा, ईओएओ का और एपीएफसी का, या फिर एक exam होगा। देखो, नॉनदलेस I feel कि it's very unfair, क्योंकि जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं, जो 28 मई को exam देंगे, उनका बहुत चीज़ प्रिपेयर होगा, चाहे आप Modern History की बात कर लो, polity, economics, current affair. But जो लोग सिर्फ ईपीएफओ का exam दे रहे हैं उनके लिए चीज़ें थोड़ी टफ होंगी। रीज़न बीइंग कि exam बहुत शॉर्ट नोटिस पे हो रहा है और अभी भी आपके पास कोई एग्जैक्ट डिटेल्स नहीं है। जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे तक आ रही है वो इसी के थ्रू आ रही है। कोई लेटर लीक हो गया तो आपको पता चल गया। UPSC की तरफ से अभी तक कुछ कम्युनिकेट नहीं किया गया है। ईपीएफओ का exam भी काफ़ी दिन के बाद हो रहा है और काफ़ी लोग उस प्रोसेस में नहीं रहते हैं, वो एक लय छूट जाती है और जस्ट आपको अभी पता चले कि 3 महीने बाद आपका exam है। 3 महीना भी एग्जैक्ट नहीं, आपके पास 80-82 दिन बाकी हैं। उतने पीरियड में 11 से 12 सब्जेक्ट को मास्टर करना, उस पर बहुत अच्छा होल्ड बनाना और सिर्फ अच्छा नहीं करना, इतना अच्छा करना कि 8 से 10 लाख लोग जो हैं उनसे आप कम्पीट करो, उनको पीछे छोड़ो और फाइनल इंटरव्यू तक पहुंचो। तो ये सारी चीज़ें करने के लिए कंसिडरिंग कि आपका exam 2 जुलाई को है, आपके पास एक Proper प्लान होना चाहिए। इस 80 दिन में आपको किस दिन क्या करना है, एक मैक्रो आपके पास प्लान होगा तो आप काफ़ी अच्छे से अपनी चीज़ों को शेड्यूल कर पाएंगे। क्योंकि ट्रस्ट मी, अभी आपको लगेगा कि आपके पास 80-82 दिन बाकी हैं, बट दिन कैसे निकल जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। देखो, दो टाइप के लोग हैं जो exam दे रहे हैं। कुछ लोग ऐसे होंगे जो सिर्फ ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो सीएससी प्लस ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं। तो जो सीएससी प्लस ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं, इस वक्त उनका पूरा फोकस 28 मई को लेकर होगा और उनके पास आफ्टर प्री 28 मई को प्री है, एक मंथ मिलेगा ईपीएफओ को प्रिपेयर करने के लिए, that is June. और जो लोग सिर्फ ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं उनको आज से मतलब 10 अप्रैल से लग जाना है। उनके पास मोटा मोटा 80 दिन है। मंथ की बात करें तो आपके पास अप्रैल में 20 दिन बाकी है, मई में आपके पास 30 दिन है और जून में आपके पास 30 दिन है। और इस 30 दिन में आपको स्क्रैच से प्रिपेयर करना है। देखो, बहुत लोग पहले प्रिपेयर किए होंगे, बट मैं स्क्रैच इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब तक आपके पास डेट नहीं आता है, आपको टाइम नहीं पता चलता है कि किस दिन कौन सा exam होने वाला है, तब तक बहुत ही लैक्स मोड में रहते हैं। एक बार आपके हाथ में कोई डेट आ जाती है, उस वक्त से हम लोग सीरियसली और टाइम बाउंड मैनर में चीज़ों को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। देखो, जो लोग ईपीएफओ और सीएससी दोनों की तैयारी कर रहे हैं और वो 28 मई को प्री का पेपर देंगे, कुछ चीज़ें उनकी तैयार होंगी। लाइक जीएस का जो सब्जेक्ट है, हिस्ट्री आपका हो गया, इकोनॉमिक्स, POLITY, SCIENCE and कुछ हद तक करंट अफेयर। काफ़ी लोग विजन की पीटी पढ़ के जाते हैं फॉर UPSC, बट ईपीएफओ की बात करें तो वहाँ पे जो करंट अफेयर आता है वो काफ़ी फैक्चुअल होता है और वन लाइनर होता है। उसके लिए आप आई दृष्टि यूज़ कर सकते हो, स्पीडी यूज़ कर सकते हो। अगर आप विजन की पीटी पढ़ रहे हो उसके बाद भी आपको एक वन लाइनर वन डे का जो exam होता है उसमें जो करंट अफेयर पूछे जाते हैं वो बुक पढ़नी पड़ेगी। आप कंप्लीटली विजन की पीटी पर रिलाई नहीं कर पाओगे, क्योंकि कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बहुत ही फैक्चुअल होते हैं और वो या तो पीटी में नहीं होता है या फिर होता भी है तब भी आप उसको पढ़ के नहीं जाते हो, क्योंकि UPSC की डिमांड वो नहीं होती है। नाउ टॉकिंग अबाउट दोस्त जो सिर्फ ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं, उनको ये जीएस पूरा स्क्रैच से पढ़ना होगा। हो सकता है काफ़ी लोग ऐसे हों जो ये जो ईपीएफओ स्पेशल सब्जेक्ट है like labour laws, industrial relation, social security, accounting principles, auditing, insurance, population, globalisation, ये सारे अपने ग्रेजुएशन में पढ़े होंगे। पॉपुलेशन, ग्लोबलाइजेशन को हटा दो तो अगर इन स्ट्रीम में आपने ग्रेजुएशन किया है तो ये सारी चीज़ें आपकी पढ़ी हुई होंगी। But most of the aspirant जो UPSC के साथ ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये सब्जेक्ट न्यू है और बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इसमें से नहीं आता है। लास्ट ईयर का ट्रेंड देखोगे तो 120 क्वेश्चन में से ईओएओ में 20 से लेकर 23 क्वेश्चन पूछे गए हैं और वहीं एपीएफसी में 22 से लेकर 24 क्वेश्चन पूछे गए हैं। एओयू और एपीएफसी का सिलेबस जो है वो ऑलमोस्ट 80 से 85% सेम है, रिसोर्सेज भी सेम है, बट जो क्वेश्चन आते हैं ना वो डिफरेंट होते हैं। जो एपीएफसी होता है उसका जो लेवल होता है वो UPSC के हिसाब का होता है। यहाँ पे आपको ऑडिटिंग, इंश्योरेंस, पॉपुलेशन, ग्लोबलाइजेशन और हिस्ट्री में जो कल्चर है वो एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा। किस बुक के लिए क्या रिसोर्स आपको फॉलो करना है इसकी वीडियो मैंने बनाई है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस वीडियो में बेसिकली बात करेंगे जो सिर्फ ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं और जो लोग सीएससी प्लस ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं वो अपने बचे हुए दिन कैसे प्लान करें। अच्छा, आप एक चीज़ मुझे बताना है, यहाँ पे जो ईपीएफओ है उसमें आपको 11 से 12 सब्जेक्ट मिलेंगे देखने को, बट हर सब्जेक्ट की आपकी प्रायोरिटी डिफरेंट होगी क्योंकि जो नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस है, जो वेटेज है वो डिफरेंट है और इन 80 दिनों में आपको प्रायोरिटी के हिसाब से चीज़ों को पढ़ना है। तो आप मुझे बताना, अगर आप चाहते हो तो मैं एक वीडियो बना दूंगा रिगार्डिंग किस सब्जेक्ट की कितनी प्रायोरिटी है और कितने क्वेश्चन पहले पूछे जा चुके हैं, सो दैट उसके हिसाब से आप प्लान कर पाओ कि किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है। ये चीज़ आप मुझे कमेंट करना। देखो, Proper शेड्यूल बनाना ज़रूरी क्यों है, बहुत क्रूशियल है और मेनली इसके पीछे तीन रीजंस हैं। सबसे पहला कि आपको 10 से 11 सब्जेक्ट पढ़ना है तो आपके पास एक Proper टाइम टेबल नहीं होगा, एक शेड्यूल नहीं होगा, एक रूटीन नहीं होगा, तब आप सच में उलझ जाओगे कि कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा जाए, किसको छोड़ा जाए, किसको कितना टाइम दिया जाए, क्योंकि आपके पास number of days, number of hours जो हैं वो लिमिटेड है और बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। इन तीन महीनों में आप अच्छे से दे दो अपना अपना 200% दे दो, बहुत पॉसिबल है कि एक साल के अंदर आपके हाथ में एक बहुत अच्छी जॉब आ जाएगी। और ये सबको पता है and this is the reason कि कंपटीशन बहुत टफ है। UPSC वाले जिनका प्री अच्छा नहीं होगा वो भी exam देंगे, जो सिर्फ ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं वो भी exam देंगे, इसके बाद जो एसएससी सीजीएल वाले हैं वो भी exam दे रहे हैं। तो जो लॉट है ना बहुत डाइवर्स है और बहुत कम्पिटिटिव है, इसीलिए आप थोड़ी सी भी ढिलाई बरत ही नहीं सकते हो। और सेकेंड रीज़न ये भी है ना कि ऐसा exam है कि सिर्फ दो स्टेज है, आपका एक रिक्रूटमेंट टेस्ट होगा और एक इंटरव्यू होगा।
सिर्फ दो स्टेज के बाद आपके हाथ में एक बहुत ही प्रेस्टीजियस जॉब आ जाएगी। देखो थर्ड रीज़न ये है कि लेवल ऑफ exam जो है वो हाई होने वाला है और हाई पहले से भी है। आपको सिक्सटी परसेंट प्लस स्कोर करना होता है। पिछले साल क्या कट ऑफ गया इससे हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि नेक्स्ट ईयर क्या कट ऑफ जाएगा, बट एक हमको बेंचमार्क मिल जाता है कि भाई इतना तो गया ही है, तो इसके ऊपर ही हमको टारगेट करना है। और टारगेट आप तभी कर पाओगे जब इन बचे हुए अस्सी दिनों को आप मैक्सिमम पोटेंशियल पे यूज़ करोगे। देखो जो UPSC की तैयारी कर रहे हैं, जो अट्ठाईस मई को exam देंगे, वो तो अपना दो सौ परसेंट दे ही रहे हैं, उनके लिए टाइम बहुत कम है, पचास दिन उनके हाथ में है और बहुत से टॉपिक्स हैं जो ओवरलैप हो रहे हैं। जीएस के जो टॉपिक हो गए, सी सेट के जो टॉपिक हो गए, वो सब वो लोग पढ़ रहे हैं और Proper मास्टरी कर रहे हैं उसमें। तो जो लोग सिर्फ ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं वो लोग इस वक्त को बहुत ही लाइटली नहीं ले सकते हैं कि भाई अभी मेरे पास अस्सी दिन है। आप ये सोचोगे तो अस्सी दिन से कब आठ दिन हो जाएगा और आठ दिन से कब दो जुलाई आ जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो अभी आप आर्ट्स को मत देखिए, जितना हो सके उतना पढ़िए, सिर्फ ये देखिए कि दो जुलाई को आपका exam है। यहाँ मैंने दो शेड्यूल प्रिपेयर किए हैं, एक उनके लिए जो ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं सिर्फ, और एक उनके लिए जो C S C plus E P F O की तैयारी कर रहे हैं। सबसे पहले जो प्योरली ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं उनकी बात करते हैं। उनके पास तीन मंथ है, मोटा मोटा अस्सी दिन है। तो अप्रैल के मंथ में आपको क्या करना है, मई में क्या करना है, जून में क्या करना है, इसको देखते हैं। देखो अप्रैल में जो जीएस के सब्जेक्ट है उनको आप पढ़ना स्टार्ट कर दो, क्योंकि जो जीएस है ना वो लो हैंगिंग फ्रूट्स है। सबसे पहले आप POLITY पढ़ो दस से लेकर सत्रह अप्रैल तक। दो दिन मैंने बफर के लिए छोड़ा है। देखो POLITY में आपको सब कुछ नहीं पढ़ना है। POLITY में जो लक्ष्मीकांत का यूनिट वन है, यूनिट टू है, उनमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं। पूरी लक्ष्मीकांत लेके मत बैठ जाना। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, जहाँ से क्वेश्चन आते हैं, जहाँ से क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुए हैं, उनको आपको ध्यान में रखते हुए उनको पढ़ना है। नेक्स्ट वीक आप हिस्ट्री पढ़िए, स्पेक्ट्रम अट्ठारह से लेकर चौबीस अप्रैल तक। यहाँ भी दो दिन बफर दिया गया है टेस्ट सीरीज लगाने के लिए, पीवाईक्यू लगाने के लिए। इसके बाद SCIENCE पढ़ना है आपको। देखो जो SCIENCE यहाँ पे आता है वो जनरल SCIENCE होता है। आप ल्यूसेंट देखोगे, एक ल्यूसेंट SCIENCE आता है। I would suggest कि उस बुक को मत रेफर करना, बहुत ही थिक बुक है और बहुत चीज़ ऐसा दिया गया है उसमें जो यूजलेस है, जो exam में पूछा नहीं जाता है। इसके लिए या तो आप घटना चक्र यूज़ कर सकते हो या तो मेरे SCIENCE की वन लाइनर, वो मोर देन सफिशिएंट है। तो आपका POLITY, स्पेक्ट्रम, SCIENCE ये एक मई से लेके छः मई के बीच में ख़त्म हो जाएगा, डिपेंडिंग अपॉन कि ये जो बफर टाइम है उसको आप कैसे यूज़ करते हो। इसके बाद हम मई में आते हैं तो देखो मैथ एक सब्जेक्ट है और मैथ का अच्छा वेटेज है। यहाँ पे जो क्वांट होता है ना वो सब लोग लगा लेगा, बट जो प्रॉब्लम आती है वो टाइम मैनेज करने में आती है। इसको आप लास्ट के मंथ में डालोगे तो उस तरह से आप चीज़ों को पॉलिश नहीं कर पाओगे। डैट इज़ वाई आप मैथ को मई और जून दोनों मंथ में पढ़ना और हर दिन एक से डेढ़ घंटा देना। मई में फिर आप इकोनॉमिक्स पढ़ना सात से लेके चौदह मई के बीच में। इसके बाद जो ईपीएफओ का सब्जेक्ट आता है लाइक लेबर लॉ और इंडस्ट्रियल रिलेशन, इसको आप कंप्लीट करना बारह से तेरह दिन के अंदर। तब आप छब्बीस मई तक ये सारी चीज़ें कंप्लीट कर चुके रहोगे। इसके बाद जो आपका सब्जेक्ट बचता है general accounting principle, social security, auditing insurance, इसको आप पढ़ना स्टार्ट करना मई से और पंद्रह जून तक इसको कंप्लीट कर देना। इसके साथ जून में आपको दो चीज़ें और करनी होंगी, एक ENGLISH पढ़ना होगा आपको डेली एक घंटा दो घंटा, और इसके साथ आपको एक current affair magazine, yearly current affair पढ़ना जून दो हज़ार बाईस से लेके जून दो हज़ार तेईस तक। तो ये आपका टेंटेटिव शेड्यूल रहा। पंद्रह जून तक आपको सारी चीज़ें कंप्लीट कर देनी है।
इसके बाद previous year question test series आपको सैटरडे संडे को लगाना है और लास्ट का जो पंद्रह दिन है उसमें आपको रिवीजन करना है जो हाई वेटेज सब्जेक्ट्स हैं based on number of questions. तो आप मुझे बताना, मैं इसका वीडियो बना दूंगा कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आए हैं। ये तो उनका शेड्यूल रहा जो सिर्फ ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं। नाउ जो सीएससी प्लस ईपीएफओ कर रहे हैं वो तो अट्ठाईस मई तक एग्ज़ाम देंगे प्री का। उसके बाद उनके पास सिर्फ जून का महीना होगा और जून को उनको हफ्तों में डिवाइड करना है। चार हफ्ते होंगे, first week, second week, third week और फोर्थ वीक। फर्स्ट वीक में आपको लेबर लॉ और आईआर पढ़ना है। ये कोशिश करना आप चार से पाँच दिन में ख़त्म करने की। इसके बाद एक दो दिन फर्स्ट वीक का और चार पाँच दिन सेकंड वीक का आप अकाउंटिंग प्रिंसिपल पढ़ोगे, सोशल सिक्योरिटी पढ़ोगे। यहाँ पे जो एपीएफसी देंगे वो ऑडिटिंग पढ़ेंगे, इंश्योरेंस पढ़ेंगे, पॉपुलेशन वाला टॉपिक पढ़ेंगे। सेकंड वीक में ही आपको मैथ्स प्लस इंग्लिश पढ़ना है। आपने सी सेट की तैयारी की होगी प्री में तो मैथ में उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा। इंग्लिश आप अच्छे से पढ़ लेना। थर्ड वीक में जाते जाते आप करंट अफेयर करोगे और लास्ट का जो एक हफ्ता बचेगा उसमें सिर्फ रिवाइज़ करोगे। आपने प्री के लिए पहले चीज़ें पढ़ रखी हैं, जितनी भी जीएस के सब्जेक्ट्स हैं, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, साइंस, वो सारी चीज़ें प्लस जो ईपीएफओ स्पेशल है ये सारा टॉपिक, इनको आप मास्टर कर लेना। देखो जो ये ईपीएफओ स्पेशल टॉपिक है बहुत ज़्यादा वेटेज इनका नहीं है। एक सौ बीस क्वेश्चन में आपको पच्चीस से तीस क्वेश्चन मिलेंगे। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इनको आप छोड़ दो, मैं ये कह रहा हूँ जो चीज़ें आपकी स्ट्रॉन्ग एरिया है, जो आपने पहले पढ़ रखा है, उनसे क्वेश्चन ना गलत हो। ऐसा नहीं हो कि आप पॉलिटी के क्वेश्चन गलत कर रहे हो, स्पेक्ट्रम के गलत कर रहे हो, वहाँ पे वो मिस्टेक बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। ऑल्सो लास्ट वीक में जाके चाहे आप अपने स्टैंडर्ड बुक से चीज़ों को रिवाइज़ करो, आपने कोई नोट्स प्रिपेयर किया उससे रिवाइज़ करो, या फिर आप मेरे वन लाइनर नोट्स से रिवाइज़ कर सकते हो, बट रिवाइज़ कर लेना। ये मत सोचना कि मैंने यूपीएससी प्री दिया है तो फिर इसको भी आराम से क्लियर कर लूँगा। एग्ज़ाम देते देते एक महीना हो जाएगा तो बहुत चीज़ें दिमाग से स्लिप कर जाती हैं। तो लास्ट वीक में जो पिन पॉइंटेड चीज़ें हैं उनको रिवाइज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है और ये दोनों के लिए एप्लीकेबल है, जो C S C plus E P F O दे रहे हैं और जो सिर्फ ई पी एफ ओ टारगेट कर रहे हैं, उन दोनों लोगों को लास्ट में सात से लेकर दस दिन सिर्फ रिवीजन को देना है। So this is your ideal schedule और यू कैन से कि टेंटेटिव शेड्यूल। यहाँ पे आप अपने स्ट्रेंथ और वीकनेसेस के हिसाब से चीज़ों को थोड़ा सा मैनेज कर सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं। But one thing you should remember कि आपको इन अस्सी दिनों में मिशन मोड पे काम करना है, बिल्कुल भी प्रोक्रेस्टिनेशन नहीं करना है। जब आप नहीं पढ़ रहे हो तो ये आप सोचना कि आपके सीट लेने के लिए बहुत लोग ऐसे हैं जो पढ़ाई कर रहे हैं, दस घंटा, बारह घंटा, चौदह घंटा देंगे, तो उनसे कम्पीट करने के लिए आपको भी अपना लेवल जो है वो हाई करना होगा।